हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। Aaj Ki Is Video Me हम जानेंगे कि फेसबुक स्टोरी को आर्काइव कैसे करते हैं, इससे क्या होता है और इसके बाद क्या होगा, आइए जानते हैं। सबसे पहले हम फेसबुक को ओपन करते हैं अपने मोबाइल में। ये रहा फेसबुक, मैं इसे ओपन करता हूँ और मेरी एक स्टोरी लगी है जो कि मैंने एग्जाम्पल के लिए लगाई है। इसे मैं ओपन करता हूँ, तीन डॉट पर टच करोगे तो आपको मिलेगा Archive Story या आर्काइव फ़ोटो वीडियो। अभी है क्या बताता हूँ। देखिए, आपको पता होगा कि अगर हम व्हाट्सएप पर या फेसबुक पर कोई भी स्टोरी या स्टेटस लगाते हैं तो वो 24 घंटे बाद अपने आप ही हट जाता है। तो यहाँ पे हम उसको आर्काइव कर सकते हैं, यानी उस फोटो को एक अलग जगह पे सेव कर सकते हैं और बाद में वो हम देख सकते हैं। मान लीजिए हमने कोई फ़ोटो लगाया स्पेशल या वीडियो लगाया और मैं चाहता हूँ कि बाद में मैं उसे देख सकूँ, तो यहाँ पे आर्काइव फ़ोटो कर दूंगा। पर इससे क्या होगा, आर्काइव फ़ोटो वीडियो करने से वो अभी हट जाएगी। जैसे मैं आर्काइव फ़ोटो करता हूँ, उसके नीचे लिखा है remove photo from story and save to archive, यानी मैं इस पर टच करूँगा और ओके करूँगा तो ये स्टोरी से हट जाएगा और आर्काइव फोल्डर में चला जाएगा। आप गो टू आर्काइव पे टच करोगे तो पिछली जो भी स्टोरी होगी या जो भी चीज़ें होंगी आपको यहाँ पे दिख जाएगी। मैंने कई सारी स्टोरी पहले भी आर्काइव कर रखी है, 2 मई, 11 मार्च, 11 मार्च आप देख सकते हो। ऐसे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो और फेसबुक में Archive Story यहाँ पे चेक कर सकते हो। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।